दोस्तों आज मैं आपके एक रोचक कहानी सुनाने वाला हूँ जिसका शीर्षक है अकल का इस्तमाल एक गाउं में एक बड़ा ही रहता था वे शरीर और दिमाग से बहुत मजबूत था एक दिन उसे पास के गाउं में एक अमीर आजमी ने फरनिचर बनवाने के लिए अपने घर पर बुलाया जब वहां का का काम खतुम गवा तो लोटते वक शाम होगे तो उसने काम के मिले पैसों को ये एक पोटली बना कर बगल में दबा लिए और उठंड से बचने के लिए कंबल उल लिया वे चुपचा सुनसान रास्ते से घर की और रवाना हुआ कुछ दूर जाने के बाद अचानक उसे एक लुटेरे ने रोट लिया डाकू शरीर से बड़ाई से कमजोर ही था पर उसकी कमजोरी को उसकी बंदूग ने ढख रखा था अब बड़ाई ने उसे सामने देखा तो लुटेरा बोला जो कुछ भी तुमारे पास है सभी मुझे दे दो नहीं तो मैं तुम्हें गोली मार दूँगा यह सुनकर बड़ाई ने पोटली उस लुटेरे को थमा दिया और बोला ठीक है यह रुपे तुम रख लो मगर मैं घर पहुंच कर अपनी बीव को क्या कहूंगा वो तो यही समझेगी कि मैंने पैसे जुवे मुडा दिये होंगे तुम्हें काम करो अपनी बंदू की गोली से मेरी टोपी में एक शेद कर दो ताकि मेरी बीवी को लूट का यकीन हो जाए लुटेरे ने बड़ी शान से बंदू के गोली चला कर टोपी में शेद कर दिया अब लुटेरे जानने लगा तो बड़ी बुला एक काम और कर दो जिससे बीवी को यकीन हो जाए कि लुटेरों के गैंग ने मिलकर मुझे लूटा है वरना मेरी बीवी मुझे कायर समझेगी तुम इस कंबल में दो-चार शेद और कर दो लुटेरे ने खुशी-खुशी कंबल में भी कई गोलियां चला कर शेद कर दिया उसके बड़ी ने अपना कोट भी निकाल लिया और बोला इसमें भी एक-दो शेद कर दो तक ही सभी गाओं वालों को यकीन हो जाए कि मैंने बहुत संगर्च किया था इस पर लुटेरा बोला बस कर अब इस बंदूग में गोलियां भी खतम हो गई है ये सुनते ही बड़ी आगे बड़ा और लुटेरे को दबोश लिया और बोला मैं भी तो यही चाहता था तुमारी ताका सिरफ ये बंदूग थी अब ये भी खाली है अब तुमारा कोई जोर मुझ पर नहीं चल सकता है चुपचा मेरी पोटली मुझे बापस दे दे वरना ये सुनते ही लुटेरे की सिट्टी बिट्टी कुम होगी और अपनी जान बचा कर महा से भागा आज बड़ाई की ताकत तब काम आई जब उसने अकल को सही डंग से इस्तेमाल किया मित्रों इसी लिए कहते हैं मुश्किल हालात में अपनी अकल का ज्यादा इस्तेमाल करना चीए तब ही आप मुसीबतों से आसानी से निकल सकते है